नमस्कार प्यारे मित्रों, पशु परिचर भर्ती 2024 के लिए हम देख रहे थे general science, सामान्य विज्ञान, दैनिक विज्ञान दोस्तों, जिसके अंदर क्लास नंबर छह के अंदर जो हमारा टॉपिक है वो जो क्लास पांच में हम पढ़ रहे थे धातु एवं अधातु, जो बचा हुआ पार्ट है वो आज इस क्लास के अंदर हम देखेंगे। एक बात पहले से जो साथी इस क्लास पे आ रहे हैं, धातु और अधातु, एक चीज याद रखना, लगभग ऐसा है कि दो क्वेश्चन यहां से बनेंगे और एक क्वेश्चन आपका यहां से पशुपालन में भी बनेगा। तीन क्वेश्चनों का मैटर है इस टॉपिक के अंदर। तो प्लेलिस्ट में जाकर एक से पांच तक की सभी क्लासें अटेंड कर लें और आज की जो क्लास है इसको ध्यान से अटेंड करें दोस्तों। आप सभी को पता है कि पशु परिचर भर्ती में सत्रह लाख आवेदन हुए हैं, पांच हजार नौ सौ चौंतीस पदों पर सत्रह लाख आवेदन, सत्रह लाख साठ हजार आवेदन हुए हैं दोस्तों। इसलिए इस क्लास को नहीं, हर एक क्लास को ध्यान से, बिल्कुल निःशुल्क तैयारी आपको यहां पर करवाई जा रही है। एक प्रकार का, एक प्रकार से बिल्कुल निःशुल्क है दोस्तों, किसी भी प्रकार का कोई चार्ज आपसे नहीं लिया जा रहा है। प्लेलिस्ट में जाकर सभी विषय की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहां से आप क्लासें अटेंड कर सकते हो दोस्तों। तो सबसे पहले एक बार वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलते हैं आज की इस क्लास की ओर। आज जो हमारी धातु आ रही है, हम एक एक जो महत्वपूर्ण धातुएं हैं, धातुओं के जो यौगिक है उनके बारे में पढ़ रहे हैं। आज हमारी जो धातु रहेगी वो रहेगी एल्यूमिनियम। क्लास को शुरू कर रहे हैं उससे पहले आप सभी साथियों को जानकारी दे देता हूं, क्योंकि आपके कमेंट मिलेंगे मेरे को, ये नोट्स है इनको लेकर। तो ये नोट्स है प्लस पंद्रह सौ इक्यावन क्वेश्चन प्लस टॉपिक अनुसार क्वेश्चन प्लस तीस मॉडल पेपर, इन सभी की जो पीडीएफ है ना, इन सभी की PDF Kuchaman online classes app पर उपलब्ध है। लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से डाउनलोड करो ऐप को, या प्ले स्टोर से कर सकते हो और ऐप से जाकर इन पीडीएफ को आप प्राप्त कर सकते हो, जो नॉर्मल चार्ज के साथ रहेगी। इतना चार्ज जितना आप चाय के लिए दिन में खर्च करते हैं दोस्तों। एल्यूमिनियम ये चांदी के समान सफेद व मुलायम होता है। इसकी परमाणु संख्या तेरह व द्रव्यमान संख्या सत्ताईस होती है। परमाणु संख्या तेरह, द्रव्यमान संख्या सत्ताईस इसकी होती है दोस्तों। ये भूपर्पटी में सबसे अधिक पाई जाने वाली धातु है और ये मुक्त अवस्था में नहीं पाया जाता है दोस्तों। एल्यूमिनियम के गुण, ये चांदी जैसे चमकदार होता है, चांदी जैसा चमकदार धातु है। इसका गलनांक व क्वथनांक, गलनांक होता है छह सौ साठ पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस, क्वथनांक होता है दो सौ बीस डिग्री सेल्सियस। ये उष्मा व विद्युत का क्या है, अच्छा चालक है। उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक ये होता है दोस्तों।
आगे देखिए एल्यूमिनियम के क्या उपयोग है। एल्यूमिनियम को हम किस उपयोग में लेते हैं? धातु कर्मिक परकर्मों के अपचाई के रूप में, पतली पनी वर्ग के रूप में, यानी कि पतली पन्नी बनाकर मिठाइयों की सजावट है, सिगरेटों की पैकिंग है, मिठाइयों के ऊपर लगी होती है ना पतली पन्नी, वो एल्यूमिनियम की होती है। सिल्वर पेंट के मुख्य अवयव के रूप में लिनसीड तेल में एल्यूमिनियम पाउडर से बना होता है। मिश्र धातु बनाने में जो हल्का होने के कारण हवाई जहाजों के निर्माण में प्रयुक्त की जाती है। मिश्र धातु एल्यूमिनियम की बनती है जो हल्के होती है और उसको जो हवाई जहाज है उनके निर्माण में प्रयुक्त किया जाता है। दोस्तों बात करते हैं एल्यूमिनियम के यौगिकों की, तो पहला यौगिक है एल्यूमिनियम क्लोराइड। सूत्र सभी के याद करने, जो भी यौगिक है उनके सूत्र याद रख लेना दोस्तों, ये क्वेश्चन सीधा क्वेश्चन मिलेगा आपको। इसका उपयोग पेट्रोलियम के शोधन में, संश्लेषित बहुलकों और रबर के उत्पादन में, गैसोलीन के उत्पादन तथा फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया के उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है एल्यूमिनियम क्लोराइड का उपयोग दोस्तों। तो प्यारे मित्रों, अगर आप अपने नोट्स खुद बना रहे हो, लिख रहे हो, तो स्क्रीनशॉट ले लो। और एक बात और बोल देता हूं, आज से प्रतिदिन एक साइंस की क्लास आएगी, क्योंकि हमें 15 से 20 मार्च के पहले पहले कंप्लीट साइंस है वो कवर करनी है, क्योंकि बाकी समय में हमें क्वेश्चन आंसर, मॉडल पेपर, वो यहाँ पर कम से कम 60 से 70 मॉडल पेपर पूरे सिलेबस पर आधारित चैनल पर निःशुल्क करवाऊंगा, इसलिए थोड़ी सी स्पीड के साथ चलेंगे हम। दूसरा एल्यूमिनियम का यौगिक आता है aluminium carbide, A L C A. देखो यहाँ पे जो फोर है इनको लिखने का तरह A L four C three इस प्रकार है, लेकिन टाइपिंग में सीधे लिखे हुए तो थोड़ा सा आप इसमें समझ सकते हैं। एल्यूमिनियम कार्बाइड को मेथेनाइड के नाम से भी जाना जाता है। एल्यूमिनियम कार्बाइड को मेथेनाइड के नाम से भी जाना जाता है, जो जल से अभिक्रिया करके C H four methane gas बनाता है। जल से अभिक्रिया करेगा और मेथेन गैस का निर्माण, मेथेन यानी सी एच फोर गैस का निर्माण करेगा। अगला है एल्यूमिनियम एसीटेट। एल्यूमिनियम एसीटेट को लाल शराब के नाम से जाना जाता है, रेड लिकर के नाम से। ये कपड़ों की रंगाई में रंग बंधक के रूप में तथा केलिंको छपाई में भी प्रयुक्त किया जाता है। किसको? एल्यूमिनियम एसीटेट को दोस्तों। अगली हमारी धातु आती है आयरन, जिसका परमाणु क्रमांक 26, द्रव्यमान संख्या 56। परमाणु क्रमांक 26, द्रव्यमान संख्या 56 होती है दोस्तों। यह भूपर्पटी में सबसे अधिक पाया जाने वाला चौथा तत्व है। यह हरी सब्जियों में प्रचुरता से व रक्त के हीमोग्लोबिन के अंदर आयरन पाया जाता है दोस्तों। समझ गए? अब देखिए आयरन के गुण क्या होते हैं। आयरन के गुणों के बारे में देखिए।
यह अनुचुंबकीय यानी चुंबकीय, चुंबकीय द्वारा आकर्षित हो जाता, चुंबकीय द्वारा आकर्षित होता है। अचुंबकीय नहीं, अनुचुंबकीय, चुंबक दिखते ही आकर्षित हो जाता है, चुंबकीय पदार्थ बोलते हैं। यह धात्विक चमक के लिए धूसर रंग का तत्व है, धात्विक चमक के लिए धूसर रंग का है। गलनांक इसका होता है 1533 डिग्री सेल्सियस, क्वथनांक होता है 245 डिग्री सेल्सियस। यह शुष्क वायु तथा जल से क्रिया नहीं करता है, लेकिन लाल तप्त आयरन पर भाप प्रवाहित करने पर H2 gas उत्पन्न करता है दोस्तों। समझ गए यहां से। आगे देखिए उपयोग आयरन के, रेल की पटरी, गर्म जल के पाइप, बर्तन, टाइपराइटर कवर, बिजली के खंभे आदि बनाने में आयरन उपयोगी है। इसका उपयोग चेन, तार, हुक, छड़ें आदि बनाने में भी किया जाता है। तो आयरन के तो आपके सामने जो भी दिखाई देता है उसमें लगभग में आपको आयरन दिखाई देती है, समझ गए। तो ये आयरन के गुण और उपयोग हो गए। अब चलते हैं आयरन के यौगिकों की ओर। आयरन के कौन कौन से यौगिक है तो देखिए, पहला है फेरस सल्फेट। आयरन यानी फेरस, फेरस का जो प्रतीक होता है वो एपी होता है। फेरस सल्फेट, फेरस सल्फेट का जो प्रतीक होगा वो FeSO4। थोड़ा सा मैं लिख के बता दूं क्योंकि यहां पे आपको समझ में नहीं आएगा। FeSO4 dot seven H two O, ये इसका सूत्र है। फेरस सल्फेट को हरा कशिश भी कहा जाता है। फेरस सल्फेट हरा कशिश, यह हरा क्रिस्टलीय ठोस है जो जल में शीघ्र विलेय है। इसका उपयोग लोहा युक्त दवा बनाने में, नीली काली स्याही मोहर लवण व अन्य यौगिक बनाने में, रंगबंधक के रूप में, कृषि में कीटनाशक के रूप में फेरस सल्फेट का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। दूसरा iron oxide Fe2O3। Iron दो प्रकार के ऑक्साइड बनाता है, एक तो बनाता है फेरस ऑक्साइड जो Fe2O3 है, दूसरा बनाता है फेरिक ऑक्साइड, फेरिक ऑक्साइड दोस्तों, समझ गए। नेक्स्ट तीसरा जो यौगिक आता है वो है मोहर लवण। कौन सा है? मोहर लवण, जिसको हम क्या बोलते हैं? Ferrous ammonium sulphate, ferrous ammonium sulphate, F E S O four N H four ammonium और एच टू ओ। तो देखिए फेरस सल्फेट और ये रहा अमोनियम, तो अम, फेरस अमोनियम सल्फेट, समझ गए। आगे चलिए देखिए, मोहर लवण का रासायनिक नाम फेरस अमोनियम सल्फेट है। मोहर लवण जल में विलय किंतु अल्कोहल में अविलय है। मोहर लवण होता है जल में तो मिल जाता है, अल्कोहल में नहीं मिलता है। इसका उपयोग अपचाई के रूप में, चमड़े की रंगाई में, नीली स्याही और कीटनाशकों के निर्माण में, कपड़ा उद्योग में वस्त्रों की रंगाई में, प्रयोगशाला में आयनित विश्लेषण में तथा रंगीन सार मूलकों के परीक्षण में किया जाता है। किसका? मोर लवण का उपयोग दोस्तों।
अगली हमारी धातु आती है जिंक, जिसका परमाणु क्रमांक 30, द्रव्यमान संख्या 65 और इसकी खोज 1000 बीसी पूर्व हुई थी दोस्तों। जिंक 30, द्रव्यमान संख्या 65, दोनों याद रखने। जिंक जेड एन प्रतीक। अब देखिए गुण बात करते हैं जिंक के गुण। जिंक का जो प्रतीक होता है जेड एन होता है। ये नीला सफेद कड़ा भंगुर होता है। यह आघात वर्धे वह तन्य धातु नहीं है, ना तो आघात लग सकती है ना ही तन्य ये। गलनांक इसका 419 डिग्री सेल्सियस है, क्वथनांक इसका 920 डिग्री सेल्सियस है। यह उष्मा व विद्युत का अच्छा चालक है, उष्मा और विद्युत का अच्छा चालक है। उपयोग जस्तेदार लोहा बनाने में व मिश्र धातुएं बनाने में, घरेलू उपयोग की वस्तुएं हाइड्रोजन गैस, युद्ध क्षेत्र में धूम्रपट बनाने के अंदर, चांदी और सोना धातुएं उनके निष्कर्षण में उपयोग जिंक का किया जाता है दोस्तों। अब देखिए जिंक की मुख्य रूप से जिंक के यौगिक कौन कौन से हैं। पहला यौगिक आपकी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है zinc sulphate Z N O four, Z N S O four सूत्र प्रतीक। अब देखिए सजल जिंक सल्फेट सफेद कशिश के नाम से जाना जाता है। यह रंगीन क्रिस्टलीय ठोस है जो जल में विलय है दोस्तों। उपयोग रेयन के निर्माण में, स्कंदक के रूप में, रंगाई छपाई उद्योगों में, जिंक लेप में, विद्युत अपघट्य के रूप में, रंजकों में रंग बंधन के रूप में, कैलिको प्रिंटिंग में, जानवरों की त्वचा व चमड़े के परिरक्षण में, औषधों में संकोचक के रूप में जिंक सल्फेट का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। दूसरा जिंक का जो यौगिक आता है हमारे, उसका नाम है लिथोफोन। अब लिथोफोन है ना, ये तो जिंक सल्फेट और एक बेरियम सल्फाइड की प्रतिक्रिया की क्रिया कराने के बाद प्राप्त होता है। तो देखिए ऊपर जिंक सल्फेट ये रहा जेड एन एस और barium sulphide B A S O four, barium sulphide, इन दोनों की प्रतिक्रिया के फलस्वरूप लिथोन लिथोफोन है ये प्राप्त किया जाता है। इसे रंगाई कार्यों में प्रयुक्त किया जाता है। यह अंधेरे में सफेद तथा सूर्य के प्रकार में दूसरे रंग का हो जाता है। क्वेश्चन बन सकता है निम्न में से कौन सा धातु यौगिक है जो अंधेरे में तो सफेद रहता है लेकिन सूर्य के प्रकाश में दूसरे रंग का हो जाता है, तो वो है लिथोफोन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये आपके लिए। ये सफेद पेंट व इनेमल बनाने में प्रयुक्त किया जाता है। सफेद पेंट इनेमल बनाने में इसको प्रयुक्त किया जाता है। अगली धातु आती है लेड, और लेड का जो प्रतीक होता है वो पीबी होता है। सर्वाधिक स्थायी तत्व है। परमाणु क्रमांक संख्या बयासी, द्रव्यमान संख्या इसकी 207 है दोस्तों। परमाणु क्रमांक संख्या बयासी, द्रव्यमान संख्या 207।
अब देखिए लेड के गुणों की बात करते हैं, पीबी के गुणों की बात करते हैं, तो ये एक उभयधर्मी धातु है। गलनांक क्वथनांक 327 डिग्री और 1620 डिग्री सेल्सियस होता है। यह अधिक आघातवर्ध्य लेकिन कम तन्य धातु, आघातवर्ध्य तो अधिक है लेकिन कम तन्य है, और ये एक भारी धातु लेड होती है दोस्तों। उपयोग, क्या उपयोग किया जाता है? Lead chamber, pipe lead storage, lead arsenic bullet तथा मिश्र धातु आदि के निर्माण में व विद्युत केबल के आच्छादन में लेड का उपयोग किया जाता है। रेडियो सक्रिय खनिजों से उत्सर्जित हानिकारक विकिरणों से बचाव में तथा इलेक्ट्रॉनिक सर्किट बोर्ड और अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों में टांका लगाने में लेड का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। अब देखिए लेड के यौगिक, जो यौगिक है यहां से आपके सीधे क्वेश्चन बनेंगे। लेड के यौगिक, पहला यौगिक है लेड ऑक्साइड, जिसे लिथार्ज के नाम से जानते हैं। लेड ऑक्साइड लिथार्ज, जिसका सूत्र होगा पीबीओ। इसे लेड नाइट्रेट को गर्म करके प्राप्त किया जाता है। लेड नाइट्रेट को गर्म कीजिए, यह आपको प्राप्त हो जाएगा। यह पीले रंग का वाष्पशील उभयधर्मी ऑक्साइड है। इसका उपयोग लेड स्टोरेज बैटरी के निर्माण में व फ्लिंट कांच के निर्माण में किया जाता है। किसका उपयोग? लेड ऑक्साइड लिथार्ज का दोस्तों। दूसरा लेड का यौगिक आता है लाल लेड या मिनियम या सिंदूर, P B three O four, P B three O four, P B three O four. रासायनिक नाम ट्राइप्लम्बिक टेट्रा ऑक्साइड है। इसका रासायनिक नाम क्या है लाल लेड का? ट्राइप्लम्बिक टेट्रा ऑक्साइड। लाल रंग का चूर्ण है जो जल में क्या है? अविलेय, जल में नहीं घुलता है, ये लाल रंग का है। लेकिन उपयोग लाल पेंसिल, लाल पेंट के निर्माण में, दिया सलाई बनाने में, लाल वर्णक के रूप में, कांच उद्योग में तथा आयरन और स्टील के लिए रक्षक पेंट बनाने में लाल लेड का प्रयोग किया जाता है। पीबी थ्री ओ फोर का उपयोग किया जाता है। रेड का अगला जो यौगिक आता है हमारे वो है tetraethyl lead, P B C two H five four, P B C two H five four, tetraethyl lead. यह एक रंगीन गतिशील द्रव है। वाहनों में जरा सी मात्रा डाले जाने पर यह पेट्रोल के अपस्फोटन को रोकता है, अतः इसे अपस्फोटन रोधी कारक भी कहते हैं। अपस्फोटन रोधी कारक tetraethyl lead, T L tetraethyl lead इसका नाम पूरा होगा फुल फॉर्म। सहित पेट्रोल लाल रंग का होता है तथा लेड पेट्रोल या एथिल पेट्रोल कहलाता है दोस्तों। जैसे ही टीएल पेट्रोल में मिलाया जाता है तो उसका रंग लाल हो जाता है, उसे लेड पेट्रोल या एथिल पेट्रोल के नाम से जानते हैं दोस्तों।
लेड कार्बोनेट या व्हाइट लेड, लेड कार्बोनेट या व्हाइट कार्बोनेट PbCO3, इसका उपयोग सफेद वर्णक बनाने में किया जाता है। किसमें किया जाता है? सफेद वर्णक बनाने में इसका उपयोग किया जाता है। लेड एसीटेट PbCH3COO कोष्टक टू, इसे लेड की शर्करा या अकार्बनिक शर्करा भी कहते हैं, लेड एसीटेट को दोस्तों। अगला धातु आता है कैल्शियम, जिसकी परमाणु संख्या 20, द्रव्यमान संख्या 40 है। इसे सर्वप्रथम हम्फ्री डेवी ने सन 1808 में अलग किया था। यह भूपर्पटी में पाया जाने वाला तीसरा अति बाहुल्य तत्व है। ये मिट्टी पौधे, अस्थियों व अंडों के छिलकों में पाया जाता है। कैल्शियम के गुण, ये चांदी की तरह सफेद चमकदार नरम, शीशे की अपेक्षा कड़ी धातु है। इसका गलनांक 115 डिग्री केल्विन तथा क्वथनांक सत्रह सौ सत्तावन डिग्री केल्विन है दोस्तों। उपयोग, अब कैल्शियम का उपयोग हम कहां पर करते हैं तो देखिए कैल्शियम का उपयोग देख लीजिए क्या उपयोग है। परिशुद्ध एल्कोहल के निर्माण में शुष्क कारक यानी जल को हटाने में किया जाता है। कास्ट आयरन स्टील व कॉपर को डीऑक्सीकृत करने में किया जाता है। क्रोमियम थोरियम के लिए अपचायक के रूप में उपयोग इसका किया जाता है कैल्शियम का दोस्तों। बात करते हैं कैल्शियम के यौगिकों की कि कैल्शियम के यौगिक कौन कौन से हैं। पहला यौगिक आपकी स्क्रीन पे है कैल्शियम ऑक्साइड CaO। Calcium का जो प्रतीक होता है Ca होता है, ऑक्साइड का O लग गया तो CaO। इसका उपयोग सीमेंट, मोर्टार, ब्लीचिंग पाउडर, कांच के सारों के निर्माण, चीनी के शोधन, रंजकों तथा अन्य रसायनों के उत्पादन, अमोनिया और अल्कोहल के लिए शुष्क कारक के रूप में तथा आयरन के निष्कर्षण में गालक के रूप में तथा लाइम प्रकाश उत्पन्न करने में किया जाता है कैल्शियम ऑक्साइड का उपयोग दोस्तों। दूसरा कैल्शियम का यौगिक आता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, जिसे हम बूझा चूना के नाम से जानते हैं, CaOH2, बूझा चूना। सीधा क्वेश्चन आ गया कि निम्न में से बूझा चूना किसे कहते हैं, तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को। इसका उपयोग मोर्टार, कांच, ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण तथा सफेदी में प्राथमिक पदार्थ के रूप में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। आ गया समझ में। नेक्स्ट कैल्शियम का जो यौगिक आता है वो आता है कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट इसका उपयोग संगमरमर के रूप में भवन निर्माण में, CaCO3 calcium carbonate संगमरमर के रूप में भवन निर्माण में, फेरस के निष्कर्षण में CaCO3 का MgCO3 के साथ मिश्रण का प्रयोग गालक के रूप में कैल्शियम कार्बोनेट काम में लेते हैं। प्रसाधनों में फिलर के रूप में प्रसाधनों में फिलर के रूप में और कागज उद्योग में उच्च गुणवत्ता का कागज बनाने में कैल्शियम कार्बोनेट का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट है जिप्सम। जिप्सम का सूत्र याद कर लेना, C A S O four dot two H two O. अब जिप्सम को जब तेज गर्म किया जाता है तो इससे ही क्या बनेगा, इससे जो टू एच टू यानी जल है ना, ये यहां पे टू एच टू है, ये आधा एच टू यानी इतना ही जल इसमें बचेगा, तो ये बन जाएगा जिप्सम प्लास्टर ऑफ पेरिस। समझ गए? जिप्सम जिसे कैल्शियम सल्फेट कहा जाता है या कैल्शियम सल्फेट को जिप्सम कहते हैं। इसका उपयोग प्लास्टर ऑफ पेरिस तथा अमोनियम सल्फेट खाद बनाने में किया जाता है। इसका अल्प प्रतिशत सीमेंट में मिश्रण किया जाता है ताकि सीमेंट शीघ्र न जमे, वरना सीमेंट तुरंत जम जाती है, उसमें जिप्सम मिलाया जाता है तभी वो तुरंत नहीं जमती है दोस्तों। अब देखिए जिप्सम से ही हमने बना दिया है प्लास्टर ऑफ पेरिस, इसके बारे में देख लेते हैं। C S O four dot एक बट्टा दो एच टू, इसका निर्माण भवन निर्माण में व्यापक उपयोग, मूर्तियां व सजावट का सामान बनाने में, सिरेमिक व सैनिटरी वेयर के उत्पादकों के लिए सांचे बनाने में, अग्निशय फायर प्रूफ पदार्थों के निर्माण में, चाक बनाने में, टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए जो प्लास्टर चढ़ाया जाता है उसे प्लास्टर ऑफ पेरिस ही बनता है दोस्तों। ये हो गया आपके कैल्शियम के यौगिक। धातुएं आपकी यहां पर होती है कंप्लीट। लेकिन धातुओं के अंदर जब दो धातुओं को आपस में मिला दिया जाता है तो बन जाती है मिश्र धातु। तो चलिए देखते हैं मिश्र धातु, तब जाकर हमारा टॉपिक कंप्लीट होगा। मिश्र धातु दो या दो से अधिक धातुओं को विभिन्न अनुपात में मिलाकर जो धातु बनाई जाती है उसे मिश्र धातु कहते हैं। अब कुछ मिश्र धातुएं हैं जिनसे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, वो आपकी स्क्रीन पे है, यहां से लेकर यहां तक। पीतल, कांसा, German silver, rolled gold, gun metal, मुंड धातु व सोल्डर। समझ गए? सबसे पहले बात करते हैं पीतल की। पीतल में कॉपर 70% और जिंक 30% होता है, मिलाकर पीतल बनाया जाता है। कॉपर अगर 88% और टिन 12% लिया जाएगा तो क्या बन जाएगा? कांसा बन जाएगा। कॉपर 60%, जिंक 20%, निकेल 20% तो जर्मन सिल्वर बन जाएगा। कॉपर 95% और एल्यूमिनियम 5% तो रोल्ड गोल्ड बन जाएगा। कॉपर 90%, जिंक 2% और टिन 8% तो गन मेटल का निर्माण हो जाएगा मिश्र धातु का। कॉपर 60% और जिंक 40% तो आपके मुंटज धातु बन जाएगा। अब देखिए ये मुंटज धातु है ना, ये पीतल की तरह ही होता है। इसमें कॉपर 60% है, पीतल में 70 होता है। इसमें जिंक 40 है तो पीतल में जिंक 30% होता है। समझ गए?
अगला है टीन अगर हम सड़सठ परसेंट और सीसा तैंतीस परसेंट लेते हैं तो टाका बनता धातु है, जिसे सोल्डर के नाम से हम जानते हैं दोस्तों। तो ये मिश्र धातुएं हैं दोस्तों, दो धातुओं से या दो या तीन धातुओं को मिलाकर मिश्र धातुओं का निर्माण किया जाता है। अब आगे चलिए और देखिए यहाँ पे धातुओं के उपयोग इंपॉर्टेंट है। शुद्ध लोहे अत्यंत नरम होने के कारण इसमें अल्प मात्रा में कार्बन 0.05% मिलाया जाता है, जो इसे कठोर व प्रबल बनाता है। लोहे में निकल व क्रोमियम मिलाने पर स्टील प्राप्त होता है, जो कठोर है और इसमें जंग भी नहीं लगती है। शुद्ध सोने को चौबीस कैरेट कहते हैं। इसे आभूषण बनाने के लिए चांदी या तांबा इसके अंदर मिलाया जाता है, क्योंकि शुद्ध सोना है ना वो आकार ग्रहण नहीं करता है। चौबीस कैरेट का सोना आकार ग्रहण नहीं करता। पारे के मिश्र धातु को अमलगम कहते हैं। पारे में जो धातु मिलाई जाती है उसे अमलगम कहते हैं। इसकी विद्युत चालकता व गलनांक बहुत कम होते हैं। तांबा व जस्ते के मिश्र को, मिश्र धातु को पीतल व तांबा व टिन के मिश्र धातु को कांसा कहते हैं, जो विद्युत के कुचालक होती है। सीसा व टिन की मिश्र धातु सोल्डर है, जिसका गलनांक बहुत कम होता है, जिसका प्रयोग तारों की वेल्डिंग के अंदर किया जाता है दोस्तों। यह मिश्र धातुएं और मिश्र धातुओं का क्या हम उपयोग करते हैं वो आपके सामने मैंने यहां से रख दिया। यहां से आपकी धातुएं कंप्लीट हो जाती है, धातुएं और मिश्र धातुएं। अब आती है हमारी दो नंबर पर अधातु दोस्तों। अधातुएं कौन सी है अधातुएं, तो देखिए बहुत से ऐसे तत्व हैं जो भौतिक व रासायनिक गुणों में धातुओं से अलग होते हैं, अधातु कहलाते हैं। यानी कि जो धातु की जो कार्य होते हैं, जो गुण होते हैं, वो प्रदर्शित न करके उसके उल्टे गुण प्रदर्शित करे, वो अधातुएं हैं। जैसे कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, गंधक। अधातुओं को विद्युत ऋणात्मक तत्व भी कहा जाता है। विद्युत ऋणात्मक होती है अधातुएं, क्या होती है? विद्युत ऋणात्मक दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे अधातुएं हैं, इनके गुण आपके सामने लेकर आया हूं, गुणों को पढ़िए यहां से। ये प्राय भंगुर होते हैं, अतः इसके चादर या तार नहीं बनाए जा सकते। इनमें किसी विशेष प्रकार की चमक नहीं होती है, परंतु आयोडीन एक चमकल चमकीली अधातु है। इसके गलनांक व क्वथनांक कम होते हैं, परंतु हीरे व ग्रेफाइट के गलनांक अत्यधिक उच्च, लगभग 3000 डिग्री सेल्सियस के लगभग होते हैं। किसके? हीरे और ग्रेफाइट के। ये उष्मा व विद्युत के प्राय कुचालक होती है, परंतु ग्रेफाइट विद्युत व उष्मा की अच्छी चालक होती है। वे पदार्थ जो एक ही तत्व से बने होते हैं, परंतु उनकी संरचना व संगठन अलग अलग होते हैं, अपररूप कहलाते हैं दोस्तों। धातु एक ही है, लेकिन उनकी संरचना, उनका संगठन अलग अलग होता है, वह अधातु कहलाते हैं दोस्तों। सॉरी, अपररूप कहलाते हैं अधातु क्या। अब देखिए बात करते हैं अधातु के प्रकारों की। अधातु के प्रकार ठोस, द्रव और गैस। ठोस में कार्बन, सल्फर, फास्फोरस, आयोडीन। द्रव अधातु के अंदर ब्रोमीन, गैस में हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, क्लोरीन, ओजोन, यह गैस अधातु में आते हैं दोस्तों। अब यहाँ पे हमें पढ़ना है अधातुओं के जो महत्वपूर्ण यौगिक है उनके बारे में। और सबसे पहला जो हमारा यौगिक आ रहा है वो यौगिक है हमारा कौन सा? ओजोन, जिसका जो प्रतीक होता है O three होता है। ओजोन ऑक्सीजन का अपर रूप है। वायुमंडल में ओजोन गैस की एक परत होती है। वह परत सूर्य की किरणों से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को रोकती है। इस प्रकार यह परत एक सुरक्षा परत का कार्य भी करती है दोस्तों। ओजोन गैस के महत्वपूर्ण औद्योगिक उपयोग क्या क्या है? कृत्रिम रेशम के निर्माण में, विरंजक के रूप में, रोगाणुनाशक के रूप में, पीने के जल के शुद्धिकरण में। ओजोन का उपयोग कीटाणुनाशक तथा हवा को शुद्ध करने में भी किया जाता है। पोटेशियम परमैंगनेट यौगिक को बनाने में भी ओजोन का उपयोग किया जाता है दोस्तों। यह ओजोन, ओजोन के उपयोग, ओजोन परत दोस्तों, पराबैंगनी किरणों को रोकती है ओजोन परत। आगे चलिए, दूसरा अधातु का जो हमारे यौगिक आ रहा है hydrogen peroxide. Hydrogen peroxide important. Hydrogen peroxide के ऑक्सीकारक गुणों का उपयोग पुराने चित्रों को पुनः चमकाने के लिए किया जाता है। तो सीधा क्वेश्चन आ गया कि पुराने चित्र है उनको चमकाने के लिए किस यौगिक का प्रयोग किया जाता है? हाइड्रोजन पेरोक्साइड का। हाइड्रोजन पेरोक्साइड का तनु विलयन घाव एवं चोट पर रोगाणुनाशी के रूप में किया जाता है। सांद्र एच टू ओ टू, सांद्र हाइड्रोजन पेरोक्साइड रॉकेट ईंधन के ऑक्सीकारक के रूप में प्रयुक्त होता है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड का प्रमुख औद्योगिक उपयोग लकड़ी की लुगदी के लिए विरंजक के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग रेशम, बाल, हाथीदांत, ऊन आदि के विरंजन में भी किया जाता है। किसका? हाइड्रोजन पेरोक्साइड का उपयोग। यह सौंदर्य प्रसाधन, दवा आदि के रूप में भी काम में लिया जाता है। सौंदर्य प्रसाधन, दवा आदि के रूप में काम में लिया जाता है। यह हो गया हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तीसरा धातु यौगिक आता है अमोनिया, N H three, N H three. Ammonia का उपयोग मुख्यतः नाइट्रोजन युक्त उर्वरकों जैसे ammonium nitrate, urea, ammonium phosphate, ammonium sulphate बनाने में किया जाता है। अमोनिया का उपयोग नाइट्रिक अम्ल के निर्माण में भी किया जाता है। इसे प्रशीतक के रूप में भी उपयोग में लेते हैं, अतः बर्फ की फैक्ट्रियों में भी ये काम में लिया जाता है। कृत्रिम रेशम बनाने में काम में लिया जाता है अमोनिया। विस्फोटक पदार्थ बनाने में भी अमोनिया काम में लिया जाता है। कपड़ों पर चर्बी, तेल, ग्रीस के धब्बे हटाने के लिए भी उपयोगी अमोनिया। तनु अमोनिया का उपयोग दवा व सौंदर्य प्रसाधन के रूप में किया जाता है दोस्तों। ये हो गया आपका अमोनिया।
नेक्स्ट है धातु यौगिक की ओर बढ़ते हैं तो आता है हमारे सोरे का तेजाब, जिसे हम नाइट्रिक अम्ल भी कहते हैं। सोरे का तेजाब या नाइट्रिक अम्ल H N O three, nitric अम्ल, सोरे का तेजाब। नाइट्रिक अम्ल का उपयोग उर्वरकों के लिए अमोनियम नाइट्रेट बनाने में किया जाता है। विस्फोटकों एवं आतिशबाजी में उपयोगी हेतु इस अन्य नाइट्रेट बनाने में काम में लिया जाता है। रॉकेट ईंधनों के ऑक्सीकरण में काम में लिया जाता है। रंजक औषधि, कृत्रिम सिल्क आदि के निर्माण में नाइट्रेट अम्ल आता है। सोने एवं चांदी के शुद्धिकरण में भी सोरे का तेजाब नाइट्रिक अम्ल काम में लिया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट अधातु यौगिक आता है गंधक का अम्ल। गंधक का अम्ल H two S O four, H two S O four, sulphuric अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल तथा उर्वरक के निर्माण में, पेट्रोल के शुद्धिकरण में, रंजक उद्योग में, धातु क्रम में धातुओं के निष्कर्षण में, बैटरी में व इलेक्ट्रॉनिक विद्युत लेपन में, डिटर्जेंट बन उद्योग में, और जो आपका सल्फ्यूरिक अम्ल है इसे अम्लों का राजा भी कहते हैं। सल्फ्यूरिक अम्ल अम्लों का राजा, सल्फ्यूरिक अम्ल अम्लों का राजा। आगे चलिए, नेक्स्ट हमारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को नमक का तेजाब भी कहते हैं, नमक का तेजाब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल प्रयोगशाला में महत्वपूर्ण अभिकर्मक के रूप में प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के तीन भाग में नाइट्रिक अम्ल एक भाग मिलाने से, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के तीन भाग में नाइट्रिक अम्ल का एक भाग मिलाने से एक्वारेजिया बनता है, जिसे धातुएं विलेय कहते हैं। लोहा, वस्त्र व स्टील उद्योग में, गोंद व रंजक बनाने में, क्लोरीन गैस बनाने में, क्लोरीन गैस बनाने में जिसे विरंजक चूर्ण बनाया जाता है, जिसका उपयोग पीने के पानी के शुद्धिकरण में किया जाता है। जीवाणु जो जीवाणु निवाणु नष्ट होते हैं उनको नष्ट करने के जिसका उपयोग किया जाता है। आगे चलिए, नेक्स्ट आता है हमारा अमोनियम क्लोराइड N H four C L, N H four C L. सामान्य भाषा में इसे नौसादर कहते हैं। अमोनियम क्लोराइड नौसादर, अमोनियम क्लोराइड नौसादर। अमोनियम क्लोराइड से सोल्डरिंग पदार्थ बनाए जाते हैं। इसे बर्तन पर कलई करने में भी उपयोग लेते हैं। इसका उपयोग विद्युत बैटरी में किया जाता है। कपड़ों को रंगने में अमोनियम क्लोराइड का उपयोग किया जाता है। औषधि के रूप में भी नौसादर का प्रयोग किया जाता है। अमोनियम क्लोराइड नौसादर N H four C L.
अगला अधातु यौगिक आता है विरंजक चूर्ण, C A O C L two, विरंजक चूर्ण इंपॉर्टेंट। इसका प्रमुख उपयोग है विरंजक के रूप में, सूती कपड़ों, लकड़ी का बुरादा, सूती रेशों आदि के विरंजन में, पीने के पानी के शुद्धिकरण में, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में और ऑक्सीकारक के रूप में विरंजक चूर्ण C A O C L two का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। आगे चलिए, नेक्स्ट आती है हमारे सिलिका। सिलिका, सिलिका से कांच बनता है। जेस्पर एक कीमती पत्थर है जो कि सिलिका का ही एक रूप है, का उपयोग आभूषणों में, जेस्पर है ना, इसका उपयोग आभूषणों में किया जाता है, सिलिका से इसको बनाया जाता है। सिलिका से अनेक सिलिकेट बनते हैं जिनका उपयोग विद्युत उपकरण, रासायनिक प्रयोगशाला के उपकरण, ऑप्टिकल लेंस, प्रिज्म इत्यादि में किया जाता है। सिलिका से सिलिकॉन बनता है जिसका उपयोग अर्धचालक, ट्रांजिस्टर व कई मिश्र धातुओं में किया जाता है। किसका? Silica, S I O two, S I O two इसका सूत्र, इसका प्रतीक होता है दोस्तों। तो धातुएं और अधातुएं तो हमारी हो गई, अब बचती क्या हमारी? उपधातु। तो चलिए उपधातु की ओर। उपधातु किसे कहते हैं? आपकी स्क्रीन पे शो कर रहा है आपको उपधातु। ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण विद्यमान होते हैं उपधातु कहलाते हैं। जो धातु का गुण भी दर्शाते हैं और अधातु का गुण भी दर्शाते हैं उपधातु कहलाते हैं। इनकी संख्या वर्तमान में सात है। Boron B, silicon S I, arsenic A S, antimony S B, germanium G E, tellurium T E और पोलोनियम पी ओ। ये सात उपधातुएं हैं। सातों के नाम याद होना है। यहां से सीधा जो क्वेश्चन बनेगा वो इस प्रकार आपके सामने बनकर आ सकता है, निम्न में से कौन सी उपधातु है या उपधातु नहीं है? तो इनके नाम याद कर लेना। बोरोन कॉस्मिक रे स्पालेशन द्वारा प्राप्त किया जाता है तथा इसका उपयोग नाभिकीय रिएक्टरों की नियंत्रित छड़ों में, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में, बहुत सी विद्युत युक्तियों में अर्धचालक के रूप में किया जाता है बोरोन का उपयोग। सिलिकॉन का उपयोग आयरन व एल्यूमिनियम के मिश्र धातु बनाने में किया जाता है। जर्मेनियम व गैलियम आर्सेनाइड अर्धचालक के रूप में सोलर सेल, फोटोडायोड, ट्रांजिस्टरों में प्रयोग किए जाते हैं दोस्तों। और यह था आपके धातु, अधातु, उपधातु टॉपिक दोस्तों। आज बोल रहा हूं तीन क्वेश्चन पेपर होगा उस दिन मैं बता दूंगा, इस टॉपिक से तैयार आपको करना है। Complete notes, question, model paper सब ऐप पर उपलब्ध है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है दोस्तों। पहले बता दो कमेंट करके आज की क्लास कैसी लगी, प्यारी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।